देखिए स्टूडेंट्स, यहाँ पर एक और डाउट आया है किसी बच्चे का, इसमें मेंशन किया ना बेटा, आपको एक ट्रायंगल गिवन है ए बी सी, जिसमें एंगल बी हमें नाइन्टी डिग्री का मेंशन है। और दूसरी बात बेटा ना, हमने ए बी को डायमीटर मान के हमने क्या एक सर्कल ड्रॉ कर दिया यहाँ पर देखो, ओके। और वो सर्कल क्या कर रहा है, ए सी लाइन को पी पॉइंट पर जाकर के इंटरसेक्ट कर रहा है। तो प्रूफ कीजिए जो पी क्यू लाइन हम जो tangent ड्रॉ कर रहे हैं ना बेटा यहाँ पर, ये क्या कर रहा है, बी सी लाइन को बाइसेक्ट कर रहा है। मतलब हमें प्रूफ करना है B Q equals to Q C के इक्वल प्रूफ करना है। अभी हम कैसे प्रूफ करेंगे देखिए बेटा, सबसे पहले एक काम करो बेटा, पी और ना जो बी पॉइंट है उनको ज्वाइन कर लो, आप कर लेंगे आप इसको join B and P point का आपने ज्वाइन किया। अब बेटा देखा जाए, आपको पता है कि सर्कल की ए बी तो डायमीटर होगी, अगर ए बी डायमीटर होगी तो ये बन गया आपका सेमी सर्कल ये वाला पोर्शन। अगर सेमी सर्कल बन गया तो आपको पता है बेटा सेमी सर्कल के अंदर जो एंगल बनता है वो कितने डिग्री बनता है, नाइन्टी डिग्री का बनता है। तो हम यहाँ से ये लिख सकते हैं बेटा, angle A P B is equals to ninety degree, angle in a semi circle. बाकी बड़े गिवन वगैरह आप खुद लिख लेना, ठीक है। ये बात समझ में आ गई, वेरी गुड, ये तो क्लियर हो गया आपको। अब एंगल इन सेमी सर्कल हो गया, अगर बेटा ये नाइन्टी डिग्री तो ऑब्वियसली बात है ये जो पूरा एंगल होगा ये भी नाइन्टी डिग्री का होगा, क्योंकि लीनियर लाइन है। तो यहाँ से लिख सकते हैं therefore angle B P C is equals to ninety degree by linear pair. अगर ये नाइन्टी हो तो ये भी नाइन्टी हो गया, क्लियर बात होगी। अब बेटा ये जो पूरा एंगल आपका है नाइन्टी डिग्री का, हम इसको ऐसे लिख सकते हैं बेटा बी पी क्यू प्लस में Q P C, angle B P Q plus में angle Q P C is equals to ninety degree. अब इसको मान लो बेटा आप इक्वेशन नंबर वन मान लीजिए, no problem, check it out, नहीं है ना बेटा, कोई दिक्कत नहीं, वेरी गुड। और बेटा आपको एक बात का ध्यान होगा कि जब हम tangents ड्रॉ करते थे एक्सटर्नल पॉइंट से, ठीक है, वो इक्वल लेंथ के होते थे, ये और ये आपस में क्या होंगे, इक्वल होंगे, क्लियर, ओके। एक बात और बेटा ये समझ में आ गया बेटा, ये वाला जो एंगल नाइन्टी डिग्री का हो गया, ठीक है, तो इसका मतलब रिमेनिंग जो एंगल बेटा ये वाला जो होगा ये और प्लस में ये वाला एंगल, ये भी नाइन्टी डिग्री होगा कि नहीं होगा, होगा ना बेटा। तो लिख सकते हैं angle P B C plus angle P C B is also equals to ninety degree, angle sum property of a triangle. Yes बेटा, एंगल सम प्रॉपर्टी ट्रायंगल से क्या होगा, ये एंगल दोनों का सम भी नाइन्टी डिग्री हो जाएगा ना। अगर ये नाइन्टी डिग्री तो ऑब्वियसली बात है रिमेनिंग एंगल का सम भी नाइन्टी डिग्री हो जाएगा। क्लियर बात हो यहाँ तक, वेरी गुड। अब सुनो बेटा बात, ये तो क्लियर हो गया। अब बेटा एक बात सुनो, आपको पता है कि जब हम tangent ड्रॉ करते हैं देखो, तो वो क्या होते हैं, इक्वल लेंथ के होते हैं। हमें पता है, we know that we know that tangents drawn from an external point point are of equal length, ठीक है बेटा। अब हम यहाँ से बच्चे क्यू पॉइंट से हमने tangent ड्रॉ किया, इसका मतलब ये हुआ this implies P Q जो हमारा हो जाएगा बी क्यू के बराबर हो जाएगा। अगर पी क्यू बी क्यू के बराबर तो इसका मतलब ये हुआ देयरफॉर जो हमारा एंगल है पी बी क्यू और जो हमारा एंगल है बी पी क्यू, ये दोनों एंगल आपस में इक्वल होंगे, क्योंकि आपको पता है एंगल अपोजिट इक्वल साइड्स, ठीक है, ठीक, क्लियर कि नहीं बेटा, ठीक है। अगर ये दोनों एंगल आपस में इक्वल है तो बेटा एक बात सुनो, आपने लिखा था बेटा ये वाला एंगल का सम और उनका सम क्या होगा आपस में नाइन्टी डिग्री था, तो उसको अपने इक्वेशन नंबर टू माना, इसको अपने इक्वेशन नंबर थ्री माना। तो हमें यहाँ से मिलता है बेटा from equation number one two and three, तीनों इक्वेशन से हमें क्या मिलता है, हमें ये मिलता है बेटा कि जो हमारा एंगल हमारा है क्या नाम है इसका, पी बी सी प्लस में एंगल पी सी बी, और ये जो हमारे पास है क्या नाम है इसका, equation number one, angle B P Q plus में एंगल क्यू पी सी, दोनों आपस में इक्वल होंगे। और जैसे कि बेटा आपको पता है बी पी क्यू कौन सा है, अच्छी वाला एंगल बी पी क्यू और P B Q, P B Q यानी कि पी बी क्यू बोलो या इसको या पी बी सी बोलो, बात तो एक ही, यानी कि दोनों एंगल आपस में इक्वल होंगे। तो इसको हम ऐसे लिख सकते हैं बेटा, ये वाला एंगल और ये वाला एंगल आपस में कैंसिल हो जाएगा, क्योंकि आपको पता है कि एंगल जो हमारा पी बी सी है equals to angle P B Q है equals to angle B P Q है, ठीक है। अभी बात हो कि यहाँ से मिलेगा angle P C B is equals to angle Q C B Q P C. Yes बच्चे, पी सी बी यानी ये वाला एंगल, पी सी बी वाला एंगल और क्यू सी पी ये वाला एंगल, अगर ये दोनों एंगल आपस में इक्वल तो बेटा आपको पता है कि एंगल्स के अपोजिट में जो साइड होंगी वो भी आपस में इक्वल होंगी। तो लिखेंगे so P Q is equals to Q C, ठीक है, side opposite to equal angles. Okay, clear कि नहीं बेटा? आप पी क्यू और क्यू सी आपस में इक्वल हो गए, और जैसे कि बच्चा आपको पता है पी क्यू किसके बराबर था आपका, बी क्यू के बराबर था, तो इसका मतलब ये बी क्यू और क्यू सी भी आपस में इक्वल जाएंगे। We know that B Q और पी क्यू आपस में इक्वल थे, so B Q is equals to Q C also, ठीक है। तो इसका मतलब बच्चे जो हमें प्रूव करना था वो प्रूव हो गया, हैंस प्रूव्ड, यही हमें इसमें प्रूव करना था। ओके, तो I hope ये क्वेश्चन बेटा आपको समझ में आ गया होगा। अगर आपको कोई भी क्लैरिटी नहीं होती इस क्वेश्चन में तो मुझे कमेंट करके जरूर बता सकते हैं। ओके, तो ऐसी बेटा अपने doubts पूछते रहिए, मैं आपको जो एक्सप्लेन करता रहूँगा। ओके, अगर कोई भी आपको क्वेरी होती कमेंट जरूर करके जाए। तो मिलेंगे बेटा नेक्स्ट डाउट के साथ, तब तक के लिए bye bye, take care and जय हिंद स्टूडेंट्स।